नमस्कार, मैं Dr.Hemant sharma आज आपको angina के बारे में बताने जा रहा हूं, जिसे हम बोलेंगे chest pain, कार्डियक पेन। ठीक है, तो आज हम इस वीडियो से समझेंगे कि कैसे हम heart से रिलेटेड बीमारियों से बचें अगर हमें angina है तो। Angina एक वार्निंग साइन है heart attack आने का। तो ये आज हम समझेंगे कितने तरीके का angina होता है और इसका क्या सिम्टम है, क्या इलाज है, कैसे पहचानें। तो स्टार्ट करते हैं। Angina क्या है? एक chest pain. ये क्यों हुआ? जब heart में जो मसल्स होती है उनका ऑक्सीजन सप्लाई कम हुआ। अब heart को ऑक्सीजन कौन देता है? ब्लड। खून से ही heart में ऑक्सीजन आता है। तो ऐसा समझते हैं जैसे ये गोल एक आर्टरी है, अब इस आर्टरी में एक प्लाक बन गया छोटा सा, जैसे हम ये प्लाक, तो रास्ता सिकुड़ गया। जैसे मैंने अंगुली लगाई यहाँ पे तो ये आर्टरी नैरो हो गई। जब हम रेस्ट पे रहते हैं, नॉर्मल एक्टिविटी करते हैं, तो इसमें ब्लड नॉर्मल आ रहा है। जैसे ही भागते हैं तो ब्लड का रिक्वायरमेंट बढ़ता है, प्रेशर बढ़ता है, तो प्रॉपर ब्लड पहुंच नहीं पाता है। जैसे ये पाइप है, ये हम मान लें वेसल्स, ब्लड वेसल्स, अब इसमें एक प्लाक बन गया है। जैसे मैंने अपना हाथ डाला अंदर, ये प्लाक बन गया है। अब इतना सा ही रास्ता है ब्लड को ट्रेवल करने के लिए। तो जब आप बैठते हैं, रेस्ट करते हैं, तो ब्लड नॉर्मली ट्रेवल करता है। जैसे ही आप कोई एक्सर्शनल एक्टिविटी करते हैं, चलते हैं, भागते हैं, तो अब ब्लड का प्रेशर ज्यादा चाहिए, ब्लड ज्यादा चाहिए, तो वो पूरा आ नहीं पाता, तो chest pain होता है। तो ये होता है स्टेबल angina. एक होता है अनस्टेबल angina. ये जो प्लाक था ये मेनली एथेरोस्क्लेरोटिक कोलेस्ट्रॉल प्लाक होता है। अब ये प्लाक जो है इसके ऊपर कैल्सिफिकेशन हो जाता है, ये रप्चर हो गया, फट गया, तो यहाँ पे ब्लड थोड़ा सा बाहर निकलेगा, क्लॉट होगा तो प्लेटलेट्स एग्रीगेट हो जाएगा, तो रास्ता और छोटा हो गया। तो अब इसमें क्या होगा, अनस्टेबल angina. अगर पूरा ब्लॉक हो गया तो heart attack, और आप पार्शियल ब्लॉक हुआ जैसे इतना, ये प्लेटलेट फटा फिर यहां डिपॉजिट हो गया, जैसे देखते हैं ना खून निकला फिर वो वहां जम जाता है, तो वैसा ही सिनेरियो यहां होगा, ये जम गया। तो ये अब क्या होगा, रेस्ट में भी दर्द होगा, बैठे हैं बिना एक्टिविटी के भी दर्द हो रहा है, तो ये है अनस्टेबल angina. एक होता है कि आर्टरीज बिल्कुल नॉर्मल है, वेसल्स बिल्कुल नॉर्मल है, डायमीटर पूरा नॉर्मल है, कोई एथेरोस्क्लेरोटिक प्लाक नहीं है, कोई रप्चर नहीं हुआ है, रास्ता एकदम ठीक है, फिर भी चेस्ट में पेन होता है। क्यों होता है? इसको हम बोलते हैं वेरिएंट angina, प्रिंजमेटल angina. इसमें वेसल्स कॉन्स्ट्रिक्ट होता है, वेनो कॉन्स्ट्रिक्शन, ये साइज अपने आप कॉन्स्ट्रिक्ट होता है पंद्रह मिनट के लिए, पंद्रह मिनट बाद ये दर्द चला जाता है। इसे बोलते हैं प्रिंजमेटल angina और वेरिएंट angina. तो मुझे लगता है कि आपको समझ में आया होगा कि angina क्या है। तीनों बता दिया। आप एक्टिविटी करेंगे और रेस्ट करेंगे, एक्टिविटी पे chest pain होगा, रेस्ट करेंगे पेन ठीक हो गया, तो स्टेबल angina. आप रेस्ट में बैठे हैं, दर्द आ रहा है, अनस्टेबल angina.
आप रेस्ट हो, एक्टिविटी हो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन, कोई प्लाक नहीं है, कोई रास्ता ऑब्स्ट्रक्टेड नहीं है, प्रिंजमेटल angina पंद्रह मिनट के लिए दर्द होगा, पंद्रह मिनट बाद ठीक हो जाएगा। तो ये है वेरिएंट angina. ठीक है, angina को मैंने आपको समझा दिया। अब ये किन को होता है, रिस्क फैक्टर क्या है? रिस्क फैक्टर इसमें यही है, पेशेंट मोटा है, फैमिली हिस्ट्री है, mother father grandfather grandmother इनको था, दादा दादी, फैमिली हिस्ट्री, स्मोकर है, बीड़ी सिगरेट पीता है, प्रिंजमेटल angina में वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन होगा, दारू पीता है, अल्कोहलिक है, ठीक है, बैड सेडेंट्री लाइफ स्टाइल है, एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करता है, पिज्जा बर्गर जंक फूड ये सब खाने का ही है, ठीक है, स्ट्रेस तनाव ज्यादा लेता है, कोई बैड हार्मोन कोलेस्ट्रॉल वगैरह बढ़े हुए हैं, लिप कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ा हुआ है, थायराइड हार्मोन बढ़े हुए हैं, ठीक है, न्यूट्रिशन डेफिशिएंट है, अच्छा डाइट नहीं है, तो ये सारी चीजें कोलेस्ट्रॉल प्लाक बनाती हैं। उसके अलावा कई दवाइयां ले रहे हैं जिससे वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन वैसोस्पाज्म हो रहा है, तो ये सारे रिस्क फैक्टर्स हैं जो कि आपके सिम्टम वर्स करती है। मोटापा मैंने बता दिया, स्मोकिंग बता दी, फैमिली हिस्ट्री बता दी। तो इसमें से कुछ फैक्टर्स ऐसे होते हैं कि जिनको हम ठीक कर सकते हैं। जैसे मोटापा है तो वेट मैनेज कर सकते हो, बैड डाइट लेते हो तो उसको ठीक नॉर्मल डाइट, अच्छी डाइट ले सकते हो, डैश डाइट ले सकते हो, वॉकिंग नहीं करते हो तो वॉकिंग कर सकते हो। तो ये सारी चीजें, स्मोकर हो तो बीड़ी सिगरेट बंद करो जिससे आपको chest pain नहीं हो, ये हो गया। अब डायग्नोस कैसे करें? कई बार क्या होता है angina में हम ईसीजी करते हैं नॉर्मल आता है, टू डी इको करते हैं नॉर्मल आता है, फिर स्ट्रेस टेस्ट करते हैं कई बार वो भी नॉर्मल आता है, ठीक है, तो ये सारे टेस्ट नॉर्मल आते हैं। कार्डियक मार्कर्स करते हैं वो भी नॉर्मल आते हैं। कार्डियक मार्कर जैसे एमआई वगैरह को रूल आउट करने के लिए, कोई हार्ट एक्यूट heart attack वगैरह तो नहीं है, तो वो सब नॉर्मल आ रहे हैं। अब angina में प्लाक है या नहीं है, इसको हंड्रेड परसेंट जानने के लिए जो टेस्ट होता है वो होता है एंजियोग्राफी। एंजियोग्राफी करके देखते हैं तो उसमें हमें पता चलता है। कई बार क्या है, एंजियोग्राफी भी नॉर्मल आ जाती है, ठीक है, कई बार एंजियोग्राफी भी नॉर्मल आ जाती है, पर कुछ केसेस में डिटेक्ट कर लेते हैं, जैसे रेस्टिंग पेन वगैरह हो रहा है कि भाई इतना परसेंट ब्लॉक है, पचास परसेंट है, थर्टी परसेंट है, फोर्टी परसेंट है, तो ये वार्निंग साइंस होते हैं। अब उसके अलावा अब मैं बताता हूं इसको ट्रीट कैसे करें। डायग्नोस मैंने बता दिया, ऐसे इलाज होता है। एंजियोग्राफी, सीटी एंजियोग्राफी भी हो जाती है, ठीक है, stress test, cardiac echo, twenty four hour ECG Holter भी कर सकते हैं हम। ट्वेंटी फोर आवर ईसीजी Holter क्या है, जैसे अभी हमने ईसीजी किया, angina है, कोई सिम्टम नहीं आ रहा, पर चौबीस घंटे में जैसे दर्द उठा, आ, कितने बजे, रात को सात बजे, चौबीस घंटे का हमने ईसीजी मशीन बांधी तो सारी रीडिंग आएगी, तो उस समय का हम देखेंगे सात से लेके पंद्रह मिनट तक एसटी एलिवेशन है, पर वो अपने आप ठीक हो गया, तो वो एमआई नहीं है, एक्यूट मायोकार्डियल इंफार्क्शन नहीं है, वो अपने आप करेक्ट हो गया, तो ये अनस्टेबल angina है या वेरिएंट angina है, ठीक है।
तो ये चीजें हो गई। अब हम देखेंगे कि angina का, ठीक है, तो ये angina हो गया। अब इसके बाद ट्रीटमेंट कैसे करें? ट्रीटमेंट रिस्क फैक्टर अवॉइड करेंगे। भाई आप सिगरेट पीते हो तो सिगरेट बंद करो, मोटे हो तो वेट रिडक्शन करो, वजन कम करना है, एक्सरसाइज नहीं करते हो, कार्डियक एक्सरसाइज जैसे वॉकिंग, एरोबिक एक्सरसाइज नहीं करते हो तो वो करो, ठीक है। उसके अलावा अब हम कैसे मैनेज करेंगे? मेडिटेशन, योगा, अच्छा प्रॉपर स्लीप, अच्छा डाइट, न्यूट्रिशन ऐड करेंगे। कोलेस्ट्रॉल ज्यादा है तो कोलेस्ट्रॉल कम करने का मेडिसिन ऐड करेंगे, होल बॉडी चेकअप कराओ, लीवर किडनी वगैरह फंक्शंस हम देखेंगे। उसके अलावा अब इसमें जो angina है, स्टेबल angina, इसमें कुछ दवाइयां हैं जैसे नाइट्रेट्स यूज करते हैं, सबलिंगुअल जीभ के नीचे रखी, chest pain गया, पर ये तो chest pain गया, ठीक नहीं हुआ, उसके लिए हमें रिस्क फैक्टर खत्म करने पड़ेंगे, कारण ढूंढना पड़ेगा। उसके बाद और क्या ले सकते हैं, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स ले सकते हैं, ठीक है, बीटा ब्लॉकर्स ले सकते हैं, पर वेरिएंट angina में बीटा ब्लॉकर कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है, प्रिंजमेटल angina में बीटा ब्लॉकर नहीं देते हैं। उसके अलावा आप सिल्डोज सिल्डेनाफिल अगर कोई दवाई ले रहे हैं, पीजी पीडीई फाइव इनिबिटर्स, ये नाइट्रेट्स के साथ कभी नहीं दी जाती क्योंकि नाइट्रेट सीजीएमपी लेवल बढ़ाता है, तो इसलिए सेल्फ मेडिकेशन हमेशा खतरनाक होता है, आपकी जान ले सकता है। उसके अलावा वीरापेमिल और बीटा ब्लॉकर्स वगैरह के कॉम्बिनेशन हम नहीं देते हैं क्योंकि वो एकदम रैपिड फॉल कर देता है बीपी का। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है, खुद से ट्रीट नहीं होंगी ये चीजें, डॉक्टर का ओपिनियन चलेगा, डॉक्टर से कंसल्ट होगा, वही आपको राइट एडवाइस करेंगे क्या डाइट है, का क्या लाइफ स्टाइल है, क्या मेडिसिन यूज करना है। कुछ पेशेंट्स ऐसा चाहते हैं कि हम उन्हें मेडिसिन बता दें, वो खुद से सेल्फ मेडिकेशन करेंगे, तो देखो सेल्फ मेडिकेशन नहीं हो सकता, इसके लिए स्टडी होती है, डीएम बनना पड़ता है, बहुत सारी चीजें हैं, एमबीबीएस करो, ये सब करो, उसके बाद एक प्रॉपर डॉक्टर ही आपको गाइड कर सकता है, खुद से सेल्फ मेडिकेशन आपकी जान ले सकता है, ध्यान रखें, ठीक है ना। लास्ट में थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय। हाँ, खुद से आप लाइफ स्टाइल मैनेज कर सकते हैं, डाइट कर सकते हैं, खुद से स्मोकिंग बंद कर सकते हैं, तो ये angina में आपकी हेल्प करेगा, बट आप सेल्फ मेडिकेशन किसी भी चीज का ना करें। लास्ट में थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय। वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको भी chest pain वगैरह होता है और कंसल्टेशन चाहिए तो WhatsApp number मेरा डिस्क्रिप्शन में है, कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें, व्हाट्सएप पे जाके अपना अपॉइंटमेंट बुक करें। Thank you, good bye.